नमस्कार दोस्तों, सभी केंद्रीय कर्मचारी और pension भोगियों के एकमात्र भरोसेमंद YouTube channel government employees welfare की नई और फ्रेश वीडियो में। pension को लेकर सरकार की ज़बरदस्त घोषणा, pension में हुई दोगुनी बढ़ोतरी और इस pension बढ़ोतरी को लेकर सरकार ने आदेश भी जारी कर दिए हैं और इस pension का भुगतान आपको यानी एरियर का भुगतान आपको एक जनवरी 2016 से इसका भुगतान किया जाएगा। तो चलिए इस वीडियो के माध्यम से जानते हैं पूरी बड़ी खबर को विस्तार से। इससे पहले छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि आने वाली हर छोटी से बड़ी खबर आपको हमेशा मिलती रहेगी। तो जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, government of India ministry of personnel public grievances pension department of pension and pensioners welfare की तरफ से ये लेटेस्ट ऑफिस मेमोरेंडम जारी किया गया है 12 फरवरी 2021 को। सब्जेक्ट में आप देख सकते हैं revision of limits of two family pensions payable to a child in respect of both the parents after the seven CPC. तो इस आदेश के माध्यम से फैमिली pension में बड़ा सुधार किया गया है और उसके भुगतान की सीमा पैंतालीस हज़ार रुपये से बढ़ाकर एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये प्रति महीना की गई है। इस कदम से स्वर्गवासी हो चुके कर्मचारियों के परिवार के सदस्यों का जीवन आसान हो जाएगा और उन्हें पर्याप्त वित्तीय सुरक्षा मिलेगी। इसी को लेकर pension एवं pension कल्याण विभाग की ओर से उस राशि के मामले में स्पष्टीकरण जारी किया गया है जिसमें अपने माता-पिता की मृत्यु हो जाने पर कोई भी बच्चा यानी फैमिली pension की दो किस्तें निकालने का हकदार होता है। Central civil services pension rules 1972 के नियम 54 के उप नियम 11 के अनुसार यदि पति और पत्नी दोनों ही सरकारी सेवा में हैं और इस नियम के तहत आते हैं तो उसकी मौत की स्थिति में उसका जीवित बच्चा अपने माता-पिता की दो फैमिली pension पाने के योग्य होगा। इससे पहले के निर्देशों में तय किया गया था कि ऐसे मामले में दो फैमिली pension की कुल राशि पैंतालीस हज़ार रुपये प्रति महीना और सत्ताईस हज़ार रुपये प्रति महीना है, यानी कि पचास प्रतिशत और तीस प्रतिशत की दर से अधिक नहीं होगी। यह दर छठे पे कमीशन की सिफारिशों के अनुरूप नब्बे हज़ार रुपये के अधिकतम वेतन के संदर्भ में तय की गई थी, लेकिन अब इसको इस आदेश के माध्यम से बदलाव किया गया है। अब जबकि सेवन पे कमीशन की सिफारिशों के अकॉर्डिंग मैक्सिमम वेतन ढाई लाख रुपए प्रति महीना हो गया है, तो केंद्रीय सिविल सेवा के नियम 54(11 के अनुसार ये राशि दो लाख पचास हज़ार रुपये का पचास प्रतिशत यानी एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये और ढाई लाख रुपए का तीस प्रतिशत यानी पचहत्तर हज़ार रुपये तय की गई हैं। दोस्तों अब इस आदेश के माध्यम से ये स्पष्टीकरण सभी मंत्रालयों और विभागों को भेजा गया है और ये आदेश जारी किया गया है कि मौजूदा नियमों के अनुसार यदि किसी बच्चे के माता-पिता सरकारी सेवा में हैं और उनमें से एक की सेवा काल में मृत्यु हो जाती है या वह सेवानिवृत्त हो जाते हैं तो स्वर्गवासी होने वाले व्यक्ति की फैमिली pension उनके जीवित साथी को दी जाएगी और यदि उस साथी की भी मौत हो जाती है तो जीवित बच्चे को अपनी योग्यता साबित करने के बाद अपने स्वर्गवासी माता पिता दोनों की फैमिली pension अदा की जाएगी। और ये इफेक्टिव है 1 जनवरी 2016 से, यानी 1 जनवरी 2016 से इसका आपको फ़ायदा मिलेगा, ये लागू होगा। तो ये थी एक लेटेस्ट खबर। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। इसी के साथ जय हिंद, जय भारत।